दोस्तों नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Central Bank Of India में सेविंग अकाउंट ओपन करने के बाद Internet banking को कैसे रजिस्टर और एक्टिवेट किया जाता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको Internet banking को एक्टिवेट करने की पूरी जानकारी देने वाला हूं। यहां पे आपको लाइव Internet banking activate करके भी दिखाने वाला हूं। अगर आप saving account Central Bank of India में ओपन कर चुके हैं, नेट बैंकिंग एक्टिवेट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह प्यार भरा रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना, बेल आइकन दबा देना ताकि आपको नई नई बैंकिंग से संबंधित अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो आइए इसका प्रोसेस Internet banking का डिटेल में जान लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको Central Bank of India co dot in website open कर लेनी है। आपके सामने पेज कुछ इस प्रकार से नज़र आएगा। अब आपको यहाँ पे राइट साइड पे लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको Internet banking के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे इस विंडो को हम बंद कर देंगे। देखिए Internet banking में रजिस्ट्रेशन करने के यहाँ पे दो तरीके हैं। आप यहाँ पे राइट साइड पे देखेंगे ऑनलाइन पासवर्ड जनरेशन का आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप क्लिक करके कर सकते हैं। एक यहाँ पे आपको पर्सनल Internet banking लॉगिन की ऑप्शन मिल रही है, यहाँ पे जाके आप न्यू यूज़र पे क्लिक कर सकते हैं, आपको वहाँ पे पासवर्ड बनाने की ऑप्शन आ जाएगी। तो यहाँ पे आपको पर्सनल बैंकिंग के ऊपर क्लिक कर देना है, लॉगिन के ऊपर। आपको यहाँ पे कॉर्पोरेट बैंकिंग पे क्लिक नहीं करना है क्योंकि ये करंट अकाउंट वालों के लिए है। अगर आपने सेविंग अकाउंट ओपन किया है तो आपको ऊपर वाला ऑप्शन ही यहाँ पे लॉगिन करना है। तो यहाँ पे भी आप जा सकते हैं, यहाँ से भी जा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं लॉगिन पे क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रही है आपको ऑनलाइन पासवर्ड की, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। मैंने आपको पहले भी बताया कि आपको होम पेज में भी देखने को मिल जाती है, आप वहाँ पे भी जा सकते हैं सीधा, आप यहाँ से भी जा सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ऑनलाइन पासवर्ड के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पे आपको दो चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। आपके पास आपकी पासबुक होनी चाहिए जिसके ऊपर आपका C I F number, customer I D आपका लिखा होना चाहिए। उसके बाद आपकी एक डेबिट कार्ड की आवश्यकता पड़ेगी। डेबिट कार्ड आपके पास अवेलेबल होना चाहिए, तभी जो है आप Internet banking को एक्टिवेट कर पाएंगे। तो यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा, यहाँ पे कई लोगों का पासवर्ड रीसेट नहीं हो पाता है, यहाँ पे कुछ एरर आ जाता है। इसके लिए आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। अगर आपको कोई पासवर्ड रीसेट करने में कोई एरर आता है तो आपको एक बार ब्रांच में विज़िट करना है। वहाँ पे आपकी ईमेल आईडी को अपडेट नहीं किया होता है अकाउंट खोलने के समय, तो आपको वहाँ पे आप जाके अपना ईमेल आईडी अपडेट करवा लेना है। Internet banking को एक्टिवेट करने के लिए मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों का अपडेट होना अकाउंट में ज़रूरी होता है, तभी जो है आप Internet banking को एक्टिवेट कर पाएंगे। तो मैंने ये प्रोसेस कर लिया है। तो चलिए यहाँ पे मैं सी I F number डाल के यहाँ पे हम पासवर्ड अपना बना लेते हैं। पासवर्ड बनाने के लिए यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगी। आप यहाँ पे सिक्योरिटी का आंसर दे सकते हैं। आप यहाँ पे डेबिट कार्ड की डिटेल डाल सकते हैं, प्लस डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हैं, के वाई सी अकाउंट नंबर यहाँ पे आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे आप डेबिट कार्ड के साथ जाइए। अब यहाँ पे आपको डेबिट कार्ड के लास्ट सिक्स डिजिट यहाँ पे डालने हैं। उसके बाद डेबिट कार्ड की एक्सपायरी डेट आपको यहाँ पे डाल देनी है। डेट ऑफ बर्थ अपनी डाल के यहाँ पे सबमिट करना है। देखिए, अगर आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर अपडेट नहीं होगा तो आपको ये पेज डिस्प्ले नहीं होगा, आपका पहले पेज में ही एरर आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं लास्ट सिक्स डिजिट डाल देता हूँ। अब यहाँ पे एक्सपायरी डेट डालेंगे। अब यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देते हैं। अब हम यहाँ पे इसे सबमिट पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे पेज कुछ इस प्रकार से नज़र आएगा। अब आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देना है, जो आपका अकाउंट नंबर में रजिस्टर है वही नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद आपको एक ओटीपी मोबाइल के लिए यहाँ पे जनरेट करने को बोला जा रहा है, तो आपको यहाँ पे जनरेट पे क्लिक कर देना है। तो सबसे पहले आपके इस मोबाइल नंबर पे एक पासवर्ड भेजा जाता है ओटीपी के रूप में। आपको ये पासवर्ड कहाँ डालना है मैं इसके बारे में अभी बता देता हूँ। देखिए, यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पे सीधा नेक्स्ट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपको Internet banking में लॉगिन करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको अपना सी I F number यहाँ पे डालना है। उसके बाद आपको अपना पासवर्ड यहाँ पे डाल देना है जो आपके मोबाइल पे रिसीव हुआ है। उसके बाद यहाँ पे आपको येलो कलर में एक कैप्चा दिखाई दे रहा है, इसको आपको यहाँ पे डाल लेना है। अगर आपको कैप्चा पढ़ने में दिक्कत आती है तो यहाँ पे एक रिफ्रेश का बटन है, आप इसे क्लिक करके अपना इजी वाला कैप्चा देख सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक करेंगे। तो चलिए इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ। जब आप फर्स्ट टाइम लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपको टर्म एंड कंडीशन का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको नीचे स्क्रॉल कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे टिक मार्क करना है टर्म एंड कंडीशन पे ऊपर, और यहाँ पे आपको I agree पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ये पेज ओपन होगा। अब आपको यहाँ पे ब्लू कलर में here click here to continue का एक ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे जो ओटीपी आपके मोबाइल पे रिसीव हुआ था वो आपको यहाँ पे डालना है और यहाँ आपको नया पासवर्ड अपना बना लेना है। पासवर्ड आपको मिनिमम आठ से पंद्रह करेक्टर के बीच में बनाना है। आप यहाँ पे करेक्टर और न्यूमेरिक का कॉम्बिनेशन करके आप पासवर्ड बना सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल बता देता हूँ। India at the rate one nine four seven, आप इस प्रकार अपना कोई भी कॉम्बिनेशन बना के पासवर्ड बना सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं करंट पासवर्ड अपना ओटीपी डाल के नया पासवर्ड बना लेता हूँ। अब यहाँ पे आपको सबमिट का एक बटन दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं your password has been successfully changed. तो हमारा जो है यहाँ पे पासवर्ड चेंज हो गया है। अब यहाँ पे हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे।
तो हमारी internet banking में यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले आपके अकाउंट की समरी आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आपको यहाँ पे अपना बैलेंस चेक करना है तो आपको यहाँ पे समरी वाले पेज पे क्लिक कर देना है। ये देखिए यहाँ पे पेज कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको अपने अकाउंट की स्टेटमेंट देखने को मिल जाएगी। आप यहाँ पे स्टेटमेंट अपना डाउनलोड कर सकेंगे। अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसका ट्रांजैक्शन का पासवर्ड कैसे जनरेट करना है, इसके लिए आपको कौन सा ऑप्शन चूज़ करना है। चलिए ट्रांजैक्शन का पासवर्ड कैसे बनाते हैं इसके बारे में भी आपको बता देते हैं। अगर आप यहाँ पे ट्रांजैक्शन का पासवर्ड जनरेट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या प्रोसेस करना होगा मैं आपको बता देता हूँ। आप यहाँ मेन मेन्यू पे जाएंगे, यहाँ पे आपको नीचे आना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन का बटन दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे सबसे लास्ट वाली ऑप्शन को चूज़ करेंगे, जनरेट ट्रांजैक्शन पासवर्ड। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यूज़र आईडी आपकी ऑटोमेटिक ऊपर आ जाएगी। अब आपको यहाँ पे अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाल देना है। अब यहाँ पे आपको जनरेट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपके सामने एक नई विंडो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे कि आप अपने पासवर्ड को ऑथेंटिकेट कैसे करोगे। तो यहाँ पे आप तीन ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। सबसे इजी वाला ऑप्शन ओटीपी का है। आप यहाँ पे ओटीपी बाया एसएमएस के ऑप्शन को चूज़ करेंगे। अब यहाँ पे हम सबमिट करेंगे। अब यहाँ पे सबसे पहले आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, आपको यहाँ पे ओटीपी डाल के सबमिट कर देना है। मैंने यहाँ पे ओटीपी डाल दिया है। अब हम इसे सबमिट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे एक ओटीपी हमें सेंड कर दिया गया है बैंक की तरफ से ट्रांजैक्शन का पासवर्ड बनाने के लिए। वो ओटीपी हमें यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद हम यहाँ पे ट्रांजैक्शन का पासवर्ड अपना नया बना लेंगे। तो चलिए इस प्रोसेस को हम कर लेते हैं। अब यहाँ पे आपको नया पासवर्ड बना लेना है। जैसे आपने साइन ऑन का पासवर्ड बनाया था उसी प्रकार आप मिलता जुलता यहाँ पे पासवर्ड एक और क्रिएट कर लेंगे। आप अपनी सहूलत के हिसाब से अपना पासवर्ड बना सकते हैं, जैसे आपको पासवर्ड बनाना आता है। तो मैंने यहाँ पे पासवर्ड बना लिया है। अब हम इसे सबमिट करेंगे। ये देखिए ट्रांजैक्शन का पासवर्ड हमारा चेंज हो गया है। आप भी इस प्रकार ट्रांजैक्शन का पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं। तो मैंने इस वीडियो में आपको Central Bank Of India की Internet banking को कैसे एक्टिवेट करते हैं इसका पूरा प्रोसेस यहाँ पे आपको लाइव करके दिखा दिया है। I hope इस वीडियो को देखने के बाद आप Internet banking का रजिस्ट्रेशन करने का पूरा प्रोसेस समझ गए होंगे। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा है तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नए वीडियो में। नमस्कार।